नमस्ते दोस्तों। दोस्तों, बेरोजगारी भत्ता स्टेप बाय स्टेप जो प्रक्रिया है गवर्नमेंट ने बहुत हार्ड बनाती है और इस प्रक्रिया के तहत बेरोजगारी भत्ता लेना काफ़ी मुश्किल हो गया है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कैसे आप लोग इस बेरोजगारी भत्ते को 101% ले सकते हैं। कुछ गलतियां आपसे हुई है और कुछ गवर्नमेंट ने हैंडल करने के लिए सभी को सेम मैसेज भेजकर रिजेक्ट कर दिए थे फॉर्म, लेकिन कुछ कैंडिडेट ने वापस अप्लाई किया है तो उनको कुछ और फॉर्म बैक मिला है और कम बैक आया है फॉर्म। और बैक आने की वजह से क्या प्रॉब्लम आ रही है और किस तरह से उसका सॉल्यूशन देना है और किस तरह से आपको वापस डॉक्यूमेंट अपलोड करके अपने इस फॉर्म को अप्रूव कराना है, इसकी सारी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी दोस्तों। तो कंटिन्यू रहिए हमारे साथ और देखते रहिए इस यूट्यूब चैनल वैकेंसी अड्डा को। और इस चैनल में आप सभी को रिक्वायरमेंट से रिलेटेड, वैकेंसी से रिलेटेड, भत्ते से रिलेटेड और सारी तरह की अन्य इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती हैं। तो आपसे अनुरोध है कि इस वीडियो को पूरा देखें जिसमें हम बेरोजगारी भत्ते को लेने के लिए सारी इन्फॉर्मेशन इसमें देंगे। हालांकि हमने पहले जो वीडियो बनाया वो एनेक्सर एट वन के पॉइंट नंबर टू से रिलेटेड और सारा उसमें दिया था, लेकिन उसके बावजूद अब सेकंड स्टेप में फॉर्म वापस आने पर आपको कौन से इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट अपलोड करने और कैसे सॉल्यूशन निकालना उसकी इन्फॉर्मेशन देंगे। लेकिन सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल वैकेंसी अड्डा को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के बीच में शेयर करके कमेंट्स करें। तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आगे बढ़ें और अगली बात करें। दोस्तों बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं। जिस तरह से आप देख पा रहे हैं, जिस तरह से आप देख पा रहे हैं इस फॉर्म में कि इस फॉर्म में फर्स्ट स्टेप में हमारे सभी कैंडिडेट्स के सामने ये एक मैसेज आया था, सभी के इक्वल मैसेज आया है जिसको आप देख पा रहे हैं इस स्टेप में। ये एक बेरोजगारी भत्ते का जो ऑनलाइन फॉर्म है उस फॉर्म के बैक आने का जो सारे रिव्यू है वो आप देख रहे हैं किस तरह से बैक आए और स्टेप बाय स्टेप जो बैक आए हैं उनके क्या दिक्कत आई है सारी इसमें बताएंगे आपको ओरिजिनल व्यू में। तो आप देख सकते हैं जैसा कि ये फॉर्म है ये बैक आया है। इस फॉर्म में सबसे पहले जो बैक आया वो ये है जो सभी कैंडिडेट्स के कॉमन था। ये कॉमन भेजने का रीज़न ये है दोस्तों कि गवर्नमेंट ने जैसे ही 11 जून को नियम में बदलाव किया है, नियम में बदलाव करने के साथ ही गवर्नमेंट ने बेरोजगारी योजना जो अक्षत योजना थी पहले, अक्षत योजना को अक्षत योजना को बदल दिया गया। अब से अक्षत योजना का जो नाम बदल दिया गया, उस नाम को बदलने से दिक्कत ये आई कि उसमें कुछ रूल्स चेंज किए गए। उन रूल्स की वजह से फॉर्म को सारों को कुछ चेंजिंग किया गया जिसमें कुछ न कुछ रिक्वायरमेंट है वो चेंज की गई और उस रिक्वायरमेंट को वापस लेने के लिए गवर्नमेंट ने सेम एक ही मैसेज बनाकर सबको बैक सेंड कर दिया और सेंड बैक करने की वजह से सभी को दिक्कतें आई। तो आप देख सकते हैं ये कॉमन मैसेज था जो सभी को आया था और इस मैसेज के थ्रू ये बताया गया था कि इनकम सर्टिफिकेट है वो नोटरी प्लस जो एनेक्सर वन है उसको भी नोटरी कराना है, एनेक्सर वन को भी नोटरी कराना है और दूसरे जो डॉक्यूमेंट्स हैं जैसे कि आपके एक न्यू फॉर्म जो है जो एट वन के पॉइंट नंबर टू जिसे बोलते हैं, जिसमें आपके दस पॉइंट्स होते हैं, दस घोषणाएँ होती हैं, उन घोषणाओं को आपको यस करके उसको यस करके सिग्नेचर करना होता है और उसको अपलोड करना होता है। ये सभी के ये कॉमन मैसेज आने की वजह से सभी ने यही किया और हमने वीडियो भी बनाया था और यही गाइडलाइन में बताया कि यही आपको जो है नोटरी करना है और आपको इसको वापस से अपलोड करके सारे डॉक्यूमेंट जो पुराने आपने चढ़ा रखे हैं उसको ई साइन करना है। लेकिन दोस्तों ये सब करने के बाद भी अब नेक्स्ट स्टेप ये कैंडिडेट ने सबमिट कराया है। कैंडिडेट ने सबमिट कराने के बाद वापस से वही रिमार्क डाल के सेम टू सेम वापस सेंड किया है। उसके बावजूद कैंडिडेट ने सेकेंड टाइम इसको वापस सबमिटेड कराया है। सबमिट कराने के बाद ये वापस से सेकंड टाइम सबमिटेड किया है। सबमिटेड के बाद वापस से जो अब नया सभी को प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, जो नया मैसेज आ रहा है वो उसको भी आप रीड कर सकते हैं अब क्या मैसेज चल रहा है। अब प्रेजेंट में सभी को मैसेज ये आ रहा है, जैसे कि ये देख सकते हैं आप, Your unemployment request has been reassigned to you by sub regional employment exchange Jodhpur. जैसे ये जोधपुर डिस्ट्रिक्ट से है तो जोधपुर से आ, ये सेंड बैक आया है और इसमें रीजन दिया है because of reason other other में रिमार्क में लिखा है sure share document original e sign कर और सारे डॉक्यूमेंट ओरिजिनल ई साइन कर और एनेक्सर वन अपलोड कर रीसबमिट करें। फॉर्म में आपको सारे डॉक्यूमेंट्स जो है वो ओरिजिनल ई साइन। दोस्तों ई साइन की प्रक्रिया हमारे इस आ, सस, जो डिस्क्रिप्शन है उसमें इसका लिंक दिया गया है, कैसे ई साइन करना है उसकी प्रक्रिया बताई गई है, तो आप उसमें देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक देख सकते हैं कि ई साइन कैसे करने हैं डॉक्यूमेंट्स को, पूरी प्रक्रिया दे रखी है। तो सारे जितने भी डॉक्यूमेंट आपने पहले अपलोड किए हैं उनको ई साइन करना पड़ेगा। ई साइन के साथ साथ में आपको डॉक्यूमेंट इनकम जो है, इनकम आई और के आपको अपने नाम से भरना है, सेल्फ नाम से भरना है, मतलब आपके फादर के नाम से नहीं भरना। ये सबसे इंपॉर्टेंट गाइडलाइन है अभी जो आप देख सकते हैं। सबसे पहले आपको ध्यान रखना आपके फादर के नाम से नहीं, आपके नाम से भरना है इनकम और इनकम को नोटरी कराना है। दूसरा ऑप्शन है जो एनेक्सर वन है वो भी आपके नाम से भरना है और नोटरी कराना है, एनेक्सर वन जिस पर आपका फ़ोटो लगा है।
दोस्तों। उसके बाद थर्ड जो है वो है स्व घोषणा पत्र, जो पॉइंट नंबर एट जिसको बोलते हैं स्व घोषणा पत्र जो है दस घोषणाएं उसमें है, सबसे नीचे उसको सेल्फ साइन करना है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है और कैसे भरना है इसको सारा विस्तृत इस वीडियो में है, तो कहीं नहीं जाइए, कंटिन्यू बने रहिए। तो ये आपको जो अभी सैंड बैंक की पोजीशन थी, अगर आपके भी यही मैसेज आया है तो आप भी इस सॉल्यूशन को इस वीडियो में देख के कर सकते हैं। और आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं दोस्तों इसके फॉर्म से रिलेटेड जो इश्यूज हैं, जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको बता देते हैं कौन कौन से फॉर्म अपलोड करने अभी और क्या करना है। आज ट्वेंटी नाइन आज twenty nine six two thousand nineteen के बाद की प्रक्रिया बता रहा हूँ। उनतीस जून के बाद आपको क्या करना है, जो पहले आया आपने किया जो सही है, अब उनतीस जून को आप उनतीस जून के बाद आपको क्या करना है वो डिटेल आपको अभी बताऊंगा मैं इस वीडियो में आगे, तो कंटिन्यू रहिए हमारे साथ में और देखते रहिए इस YouTube channel को। तो दोस्तों बात करते हैं, आपको सबसे पहले बात करते हैं एनेक्सर वन। एनेक्सर वन जो ये है इसमें आपको अपने सेल्फ खुद के नाम का, जैसे आपका नाम है वो नाम आपका इधर डालना है। उसके बाद में आप है वो पिताजी के नाम से इसको सेकंड ऑप्शन पिताजी के नाम से भरना है। उसके बाद में यहाँ डेट ऑफ बर्थ डालना है। डेट ऑफ बर्थ के बाद में आपका जो एड्रेस है वो एड्रेस इसमें भरना है। एड्रेस के बाद में डिस्ट्रिक्ट भरना है। इतना सा ही करने के बाद में आपको यहाँ अपने सिग्नेचर करने हैं, सिग्नेचर करने और, और यहाँ आपका फ़ोटो फ़ोटो यहाँ लगाने के बाद में आपको यहाँ पर भी इसके क्रॉस में ऐसे साइन करने हैं। आपका फ़ोटो जैसे ये आपने फ़ोटो लगाया है इधर, तो फ़ोटो के यहाँ साइन करने हैं क्रॉस में, यहाँ साइन करने। उसके बाद में आपको यहाँ पर नोटरी कराना है। नोटरी कराने के बाद ये फॉर्म आपको एनेक्सर वन में अपलोड करना है और यहाँ पर आप डेट भी डाल सकते हैं किस दिन को आपने किया है। तो दोस्तों इस तरह से आप देख सकते हैं किस तरह से ये करना है। एनेक्सर वन जिसको बोलते हैं, ये स्व घोषणा पत्र है एनेक्सर वन। अब आपको पता करना है एनेक्सर वन का, तो ये डिटेल डिटेल यहाँ आप देख सकते हैं। ये है घोषणा पत्र एनेक्सर वन जिसको नोटरी कराना अनिवार्य है। तो दोस्तों ये पहला इश्यू है जो आपका सॉल्व हो जाएगा। इसके बाद आप चलते हैं दूसरे डॉक्यूमेंट की ओर। दूसरा डॉक्यूमेंट जो है वो देख सकते हैं, ये आय घोषणा पत्र आई, ये आ, इनकम जो आई है उसको देख सकते हैं। अब दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट है कि आय घोषणा में आपको ये प्रार्थी के नाम में अपना अपना स्वयं का नाम इधर डालना होगा। पहले जो आपने फॉर्म फिलअप किए हैं उसमें हमेशा से ही पिताजी के नाम से फिलअप होता था इनकम, लेकिन अक्षत योजना को मुख्यमंत्री युवा संबल योजना में परिवर्तन करने के कारण अब इसमें कुछ चेंजिंग किए हैं रूल्स में, जिसके तहत आपको सभी को जो अभी सेंड बैक आ रहा है सभी को कॉमन मैसेज के बाद में अपलोड करने के बाद में भी, नोटरी कराने के बाद में भी सेंड बैक आ रहा था, उसमें स्पष्ट लिखा है कि जो इनकम है वो स्वयं के नाम की भरें और इधर पिता के नाम में पिता का नाम भरें, डिटेल जो भी सारा है यहाँ फ़ोटो लगाएं और यहाँ फ़ोटो को आपको सत्यापित कराना पड़ेगा, फ़ोटो को अटेस्टेड कराना है।
गजटेड ऑफिसर से, सरपंच से जो भी है वो कराना है। इसके बाद में आप देखते हैं आगे ये डिटेल सारी फिलअप करने के बाद में ये सबसे इम्पोर्टेंट है, यही जो डिटेल है फैमिली मेम्बर्स में, इसमें भी आपका नाम पहले नंबर पर होना ज़रूरी है। फिर आपके पत्नी का नाम या फादर का नाम, मदर का नाम जो भी है, इसमें मेंबर्स जो आपके हैं वो सारे। आपकी वार्षिक आय में आप बेरोजगार हैं तो नील करें। फैमिली मेम्बर किसी से कहीं से कुछ आय होती है, दो लाख से कम कम आप आय सो करके, जैसे आपके नाम की ज़मीन है और खेती हो रही है तो भी आप इसकी डिटेल यहाँ फिलअप कर सकते हैं। या इसमें आप जो भी छोटा मोटा जो भी कमाते हैं, जैसे फैमिली मेम्बर जो कमाते हैं, जैसे दो चार हज़ार इनकम भी लिख सकते हैं और इनकम जो है वो आप नील भी कर सकते हैं। या आप अपनी पत्नी को मजदूरी में सो करके दस बीस हज़ार उनका भी कर सकते हैं और टोटल इनकम जो है वो आप नील भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। और आपका अपना जो है वो स्वयं का कहीं भी शो नहीं करना है, आप इनकम कमाते हैं, आपका खुद का जो है वो जीरो ही करें, बाकी मेंबर्स का आप दस हज़ार बीस हज़ार जो भी हैं वो शो कर सकते हैं। और हाईएस्ट जो इनकम है वो दो लाख से कम होनी ज़रूरी है, ज़्यादा नहीं करें, इससे कम होनी करें। और यहाँ आप अपने सिग्नेचर कर सकते हैं, यहाँ सिग्नेचर करें। सिग्नेचर करने के बाद में इसका जो अगला फॉर्मेट है वहाँ चलते हैं, उसमें ये है आई और इसके बाद में जो दूसरा ऑप्शन है वो है के। तो के की बात करते हैं, ये है के। इसमें दो उत्तरदायी व्यक्ति जो होते हैं उनके साइन कराने होते हैं। उत्तरदायी साइन में यहाँ आप अपना नाम लिखें, यहाँ पर यहाँ अपना नाम लिखें, फादर का नाम लिखें और परिवार की जो आय, इसमें ये पहले पारिवारिक नहीं लिखा था, अब जो है वो गवर्नमेंट ने पारिवारिक करके नया आय है वो भेजा है। तो यहाँ परिवार की टोटल आय लिख के और इसको यहाँ पर गवाह जो फर्स्ट है, सरपंच है या कोई भी एक अधिकारी है, उसके साइन कराने। इस पे अगर आप सरपंच कराते हैं, अगर इस पर आप सरपंच से कराते हैं तो दूसरा जो नीचे है यहाँ पर आपको एक किसी न किसी गजटेड ऑफिसर से ही कराना पड़ेगा। तो दोस्तों ये दूसरा है, इसमें भी आप अपना नाम लिखें, फादर नेम लिखें, एड्रेस लिखें और आई शो करके आप इधर से दूसरे गजटेड ऑफिसर से साइन करें। अब किससे कराने साइन, वो इसमें डिटेल में से कोई भी दो मेंबर के आप साइन करवा सकते हैं। तो ये था आपका तीसरा फॉर्म। अब इसके बाद में आता है अगला फॉर्म जो दोस्तों बात करते हैं और सबसे इम्पोर्टेंट फॉर्म जो है जिसके कारण ये पूरी योजना है वो चेंज की गई है, तो वो ये है। इसमें आप देख सकते हैं जो प्रार्थी द्वारा ये घोषणा करनी है, इसमें आपका नाम और फादर का नाम डालना है, कैंडिडेट का नाम और फादर का नाम, और उस डालने के बाद में ये सारी इन्फॉर्मेशन आप पर लागू होती है। और ये इसमें आप डिफ़ॉल्ट नहीं है तो आप इस फॉर्म में सबसे एंड में अपने हस्ताक्षर करें। हस्ताक्षर करने के बाद में हस्ताक्षर करें और ये इसको नोटरी नहीं कराना है, ये सिंपल फॉर्म ऐसे ही साइन करके आप इसको अपलोड करेंगे। दोस्तों अपलोड करने के बाद में सबसे एंड में बचता है कि जितने भी डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किए हैं उनको ई साइन करना। तो ई साइन करने की प्रक्रिया का जो वीडियो है वो हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसमें आप देख सकते हैं और वहाँ से आप क्लिक करके उस पूरे वीडियो को देखकर ई साइन की प्रक्रिया समझ सकते हैं। तो दोस्तों ये सारी इन्फॉर्मेशन अगर आप क्लियर करते हैं तो आपको भत्ता ज़रूर मिलेगा। इसके बाद में कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं है जिसमें आपको भत्ते में कोई दिक्कत आए और भत्ता नहीं मिले। तो दोस्तों इस मुख्यमंत्री युवा संबल योजना का जो ये वीडियो है इसमें आपकी सारी इश्यू है वो सॉल्व की गई हैं। इसके अलावा भी अगर नेक्स्ट टाइम कुछ इश्यू आएगा तो हम वीडियो बनाकर आपको इन्फॉर्मेशन नहीं ज़रूर देंगे। तो दोस्तों हमारे चैनल वैकेंसी अड्डा को सब्सक्राइब करिए प्लीज़, और सब्सक्राइब करने के साथ ही एक जो बेल आइकन आता है उस बेल आइकन को भी टिक करें ताकि हमारा अगला वीडियो आप तक आसानी से पहुंचता रहे। तो थैंक यू सो मच दोस्तों आपका कीमती समय देने के लिए, और धन्यवाद दोस्तों।